हेलो एवरीवन, तो अभी मुझे मिनोक्सिडिल यूज़ करते हुए टू मंथ्स कंप्लीट हो गया अगेन से जो मैंने रीस्टार्ट की थी, ठीक है। तो आप देख लेना पहले वाली वीडियो कम्प्लीटली टू मंथ्स ही हुए होंगे अभी, ठीक है। तो जैसे कि पहले मैंने मोर यूज़ की थी, अभी इसको वन टाइम लगा रहा था, तो इस हिसाब से टू मंथ्स ही कंप्लीट हुए हैं। तो अभी ये मतलब रिजल्ट्स मैं आपको बताने वाला हूँ, एक शेडिंग बताने वाला हूँ और मेरा रूटीन क्या करना चल रहा है, ठीक है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं मेरा रूटीन क्या चल रहा है। कभी-कभी तो मैं शेडिंग बताता हूं, सबसे पहले हेयर के ग्रोथ के रिजल्ट्स दिखाता हूं, बट अभी सबसे पहले रूटीन बता देते हैं। रूटीन मेरा जैसे कि एक शैम्पू चल रहा है जो कि मतलब हेयर वॉश रेगुलर ही करता हूं मैं, तो शैम्पू चल रहा है। अभी एंटी डैंड्रफ कभी यूज़ कर लेता हूँ, कभी जो एंटी हेयर फॉल रहता है, ठीक है, वो यूज़ कर लेता हूँ। आपको मैंने वो दिखा रखी है कौन से शैम्पू चलते हैं। एंटी डैंड्रफ वाला शैम्पू चल रहा है, स्कैल्प प्रो चल रहा है, ठीक है, वो भी ट्राई करने के लिए लिया था, अभी पड़ा है तो इसलिए वो चल रहा है। और एंटी हेयरफॉल शैम्पू मैंने बताया था, स्कैल्प का एंटी हेयरफॉल शैम्पू आता है, वो चल रहा है, वो भी मैं ट्राई कर रहा था, तो काफ़ी ज़्यादा है उसमें, तो इसलिए ये अभी चल जाएंगे काफ़ी लॉन्ग, तो इसलिए ये दोनों ही पड़े हैं। और यूज़ मैं एक ही कर रहा हूँ, ठीक है, कभी वो कर लेता हूँ, कभी ये कर लेता हूँ, ठीक है। जब मुझे लग रहा है खुजली और डैंड्रफ हो रहा है तो वो यूज़ कर लेता हूँ एंटी डैंड्रफ शैम्पू। तो ये मेरा रूटीन चल रहा है। और मिनोक्सिडिल मैं सिर्फ वन टाइम लगा रहा हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग मैंने टू टाइम से कर दी थी, मोर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट मैंने स्टार्ट की थी, वो मैं टू टाइम लगा रहा था। बट मिनी चेक एफ जब मैंने स्टार्ट की, मुझे लगा यार टू टाइम वाला झंझट नहीं होता और बाल भी चिपक जाते हैं दिन में, तो इसलिए मैंने इसको सिर्फ नाइट में रखा है, ठीक है। अभी भी नाइट में चल रही है सिर्फ। और कोई टैबलेट वगैरह की बात करें तो टैबलेट वगैरह नहीं ले रहा मैं, जैसे कि फिनिश होगी या कोई मल्टीविटामिन्स भी अभी नहीं ले रहा, कोई इतना बजट नहीं जा रहा, मेरा बजट ही नहीं हो पा रहा इतना, ठीक है। हाँ, डाइट अच्छी चल रही है, कोई जिम जा रहा हूँ तो इसके लिए उसमें सारा बजट जा रहा है, तो और बहुत ज़्यादा बजट जाता है जिम के लिए, तो इसलिए ये मल्टीविटामिन्स वगैरह अभी नहीं ले पा रहा मैं, ठीक है। लेने हैं मुझे बट नहीं ले पा रहा, और ऐसे भी हेयर्स आ रहे हैं अभी, ठीक है। तो मल्टीविटामिन्स भी जैसे हेयर्स के लिए भी लेने थे मुझे और जिम के लिए भी लेने थे, तो इसलिए दोनों चीज़ों के लिए चाहिए ही थे, तो वो ले नहीं पा रहा मैं, ठीक है, इसलिए मेरे रूटीन में नहीं है। सिर्फ ये चीज़ें ही मेरा अभी चल रहा है, एक शैम्पू हो गया और एक मिनोक्सिडिल, सिर्फ हेयर्स के लिए दो चीज़ें चल रही हैं। अब ये मिनोक्सिडिल भी काफ़ी अच्छी है, इस पर भी अलग से रिव्यू कर रखा है मैंने। अब और बता देते हैं जैसे कि शेडिंग कितनी हो रही है। शेडिंग अभी मान लो आज भी देखें, आज की मिला के आज की बोलूँ तो दस, दस के आसपास हेयर्स, ठीक है, दस हेयर्स गिरे होंगे। और ये भी होता है शैम्पू के टाइम कुछ हो गया और जैसे थोड़ा सा झाड़ने के कारण या सोया था तब दस पंद्रह के आसपास। अभी हेयर फॉल कम हो रहा है धीरे धीरे, बीच में बढ़ भी गया था और मिनोक्सिडिल वन टाइम भी यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा कम भी देखने को मिल रहा है। अभी इसके बाद मैंने सोचा था टेन परसेंट मिनोक्सिडिल यूज़ कर लूँगा ता, ताकि हेयर लॉस जल्दी से रुक जाएगा और अगेन हेयर्स आ जाएंगे। बट डेंसिटी भी अब धीरे धीरे इंक्रीज होना स्टार्ट हो गई है, कुछ हेयर्स काफ़ी सारे आ रहे हैं, सिक्स मंथ में ये इतने बराबर होंगे तो जाके डेंसिटी काफ़ी अच्छे से दिख पाएगी। अभी अगर मैं अभी यहाँ पे आपको दिखाऊं तो कितने सारे बाल है ये देख सकते हो। जैसे मैं पहले मिनोक्सिडिल के रिजल्ट्स दिखाता था उस टाइम पे हेयर्स दिखते थे, ये देखो, ठीक है, कितने सारे हेयर्स हैं यहाँ पे। ये छोटे छोटे बाल कहाँ से आए हैं? ये न्यू हेयर्स ग्रो किए हैं और अभी कर भी रहे हैं, जो गिरे हैं वो अगेन से आएंगे। तो इस वजह से साइड्स वगैरह देख सकते हो प्रॉपर है अभी, और ये भी देख सकते हो बैक में अभी आपको दिखा देता हूँ एक सेकेंड, ये देखो, ठीक है, बैक ये गोला सा रहता ही रहता है यहाँ पे, इसको कवर कर सकते हैं इस वजह से। तो ये सबके रहता है, किसी के यहाँ पे मिड में होता है, किसी के यहाँ होता है, किसी के बहुत कम होता है। ये मेरे बचपन से ही ऐसे। अब मैं यहाँ से हेयर्स दिखाऊँ आपको मेरे, तो ये देखो, ठीक है। अब यार बहुत से लोग हैं ना मिनोक्सिडिल को छोड़ के ये चीज़ दिखाते हैं कि मतलब हमने मिनोक्सिडिल छोड़ दी, रिजल्ट्स ऐसे टिके रहेंगे, बट ऐसे मेरी तरह कोई रिजल्ट्स आकर आपको नहीं दिखा रहा कि हाँ ये देखो हेयर्स खिंडाकर मिनोक्सिडिल छोड़ने के बाद या मिनोक्सिडिल यूज़ कर रहा हूँ तो ये रिजल्ट्स है अभी, ये देख सकते हो। तो अभी यहाँ पे भी बहुत सारे हेयर्स आ रहे हैं इस जगह पे, ठीक है, तो हैंड मारने में पता लगता ही है। तो अभी हो जाएंगे, हो क्या जाएंगे, हो ही रहे हैं, अब प्रॉपरली अच्छे हो रहे हैं। बैक में आपको दिखाऊँ तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हैवी है और रहती भी है। तो ये क्या कि कभी ट्रांसप्लांट करवाना हो बंदे को तो ये चीज़ हैवी रहेगी ना, तो यहाँ से कितने भी ग्राफ्ट्स आपके पीछे से निकाल कर लगाए जा सकते हैं और पीछे का एरिया अच्छे से कवर ही लगेगा। तो ये चीज़ भी सही पड़ी है अभी मेरी। तो मिनोक्सिडिल अच्छे से प्रॉपर वर्क कर रही है, कोई दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिल रही और हेयर ग्रोथ भी हो रही है, जैसे कि मैंने आपको रिजल्ट्स दिखा दिया। तो यही अभी रूटीन भी चल रहा है मेरा। इसके बाद मैंने सोचा था कि फोमिंग मिनोक्सिडिल भी ट्राई करते हैं, बिकॉज मैं एक पे टिक कर रहने वाला तो हूँ नहीं, बिकॉज मैं इसलिए चेक करता रहता हूँ कि यार क्लाइंट्स वगैरह भी काफ़ी रहते हैं, ठीक है, जो पर्सनली गाइडेंस लेते हैं, तो उनको कई बार मैं ये बता देता हूँ कि आपको हाँ ये लेनी चाहिए, ये सही रहती है, तो वो सब पेड प्लान रहता है अलग से, काफ़ी लोगों ने ज्वाइन कर रखा है। और पर्सनली भी यहाँ पे भी कई बार मैं रिव्यूज़ वगैरह करता ही रहता हूँ, तो इसके लिए मुझे चाहिए ही होती है कि मैं चेक करता रहूँ नए नए ब्रांड्स। अभी जैसे कि एक क्यूगेन की है ना, एफ प्लस के नाम से भी आई हुई है, तो उसमें कुछ अलग चीज़ें भी है, जैसे कि सोने के लिए भी बताया गया कि उससे नींद अच्छी आती है, तो वो भी देखेंगे ट्राई करके कि कैसी रहती है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था, कम्प्लीटली आपको रूटीन बता दिया, शेडिंग बता दी, और क्या बताना है, और कोई रूटीन वगैरह नहीं चल रहा। मिनोक्सिडिल प्रॉपरली यूज़ कर रहा हूँ। हाँ बीच में एक दिन मैं बाहर मैरिज में गया था, बट मैं टैबलेट ले रखी थी, तो टैबलेट मैंने वहाँ पे ले ली थी रात के ग्यारह बजे के आसपास, खाली पानी के साथ में ले ली। मैंने कहा यार गैप नहीं करना मिनोक्सिडिल को, कॉज अभी स्टार्ट किए तो रिजल्ट्स तो प्रॉपरली आ जाएँ, उसके बाद कभी एक दो दिन का गैप हो भी जाता है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये चीज़ चल रही है अभी, तो बस इतना ही था। आगे आने वाली वीडियोज़ में और मैं आपको अच्छे से क्लियर करता रहूँगा, रिजल्ट्स भी दिखाता रहूँगा, क्या चीज़ चल रही है वो भी बताता रहूँगा। तो बस वीडियो में इतना था, पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।